सब्सक्राइब कीजिए फुली Information यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। दोस्तों, भारत में शायद ही कोई ऐसी जगह होगी जो कामाख्या मंदिर जितनी रहस्यमयी और मायावी हो। नीलांचल पर्वत के बीचों बीच स्थित कामाख्या मंदिर गुवाहाटी से करीब आठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह मंदिर प्रसिद्ध इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। देवी सती राजा दक्ष की बेटी थी। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने अपने पिता की अनुमति के बिना ही भगवान शिव से शादी कर ली थी। एक बार राजा दक्ष ने एक विशाल यज्ञ किया, जिसमें उन्होंने सती और भगवान शिव के अलावा सभी देवी देवताओं को आमंत्रित किया था। सती अपने पिता के महल में गई, जहां राजा दक्ष ने भगवान शिव का सबके सामने अपमान किया। सती से पति का यह अपमान सहन न हुआ और उन्होंने आयोजित यज्ञ में छलांग लगाकर अपनी जान दे दी। जब भगवान शिव को इस घटना के बारे में पता चला तो वे काफी गुस्सा हो गए और उन्होंने अपनी पत्नी के मृत शरीर को पकड़कर तांडव नृत्य करना शुरू कर दिया। साथ ही उन्होंने पूरी धरा को नष्ट करने की चेतावनी भी दी थी, जो कि पूरे ब्रह्मांड को नष्ट करने लगा। इसे देखते हुए भगवान महाविष्णु ने सती देवी के शरीर को अपने चक्र से इक्यावन टुकड़ों में विभाजित कर दिया। शरीर का हर हिस्सा पृथ्वी के अलग अलग हिस्से में जाकर गिरा। उस जगह को शक्तिपीठ के नाम से जाना जाने लगा। जिस जगह पर देवी का योनि हिस्सा गिरा, उसे कामाख्या नाम दे दिया गया। तांत्रिकों की देवी कामाख्या देवी की पूजा भगवान शिव के नववधू के रूप में की जाती है, जो कि मुक्ति को स्वीकार करती है और सभी इच्छाएं पूर्ण करती है। काली और त्रिपुर सुंदरी देवी के बाद कामाख्या माता तांत्रिकों की सबसे महत्वपूर्ण देवी है। मंदिर के गर्भगृह में कोई प्रतिमा स्थापित नहीं की गई है। इसकी जगह एक समतल चट्टान के बीच बना विभाजन देवी की योनि का दर्शाता है। एक प्राकृतिक झरने के कारण यह जगह हमेशा गीला रहता है। इस झरने के जल को काफी प्रभावकारी और शक्तिशाली माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस जल के नियमित सेवन से बीमारियां भी दूर होती हैं। पूरे भारत में रजस्वला यानी मासिक धर्म को अशुद्ध माना जाता है। लड़कियों को इस दौरान अक्सर अछूत समझा जाता है, लेकिन कामाख्या के मामले में ऐसा नहीं है। हर साल अम्बुबाची मेला के दौरान पास की नदी ब्रह्मपुत्र का पानी तीन दिन के लिए लाल हो जाता है। पानी का यह लाल रंग कामाख्या देवी के मासिक धर्म के कारण होता है। तीन दिन बाद श्रद्धालुओं की मंदिर में भीड़ उमड़ पड़ती है। सभी देवी के मासिक धर्म से गीले हुए वस्त्र को प्रसाद स्वरूप लेने के लिए पहुंचते हैं और उसको घर ले जाकर अपने पूजा स्थल में रखते हैं। इस मंदिर में आए भक्तों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। ऐसे ही नई रहस्यमय घटनाएं और नई नई जानकारियों को जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल फुली Information और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।